अभी हम स्टार्ट करेंगे ट्रिगोमेट्री का example number five. Example number five में इंफॉर्मेशन कुछ इस तरह है। ट्राइंगल जो दिया हुआ है O P Q right angle at P, तो पी हमारा राइट एंगल है, तो आप बोलोगे सर पी आगे क्या बोलना है वो बाद में बोलते हैं। O P is equal to seven, O P is equal to seven, तो मैं यहाँ पे लिखा ही हुआ है सेवन, बाद में दिया हुआ है O Q is O Q minus P Q is equal to one. अभी इसको ही हमें समझना है, उसके बाद डिटरमाइन करना है साइन क्यू और कॉस क्यू, तो क्यू के हिसाब से हमें ढूंढना है। तो सबसे पहले आप वही समझो कि मुझे कोई एक इसमें से कोई वैल्यू चाहिए, ये माइनस में यूँ जाएगा तो प्लस में आ जाएगा। तो आप बोल सकते हो कि सर ऐसा लिख सकते हो O Q is equal to one minus P Q, one minus नहीं होगा, वन प्लस पी क्यू हो जाएगा। जैसे ये होगा तो हमारे पास ओ क्यू हो गया इनडायरेक्टली, ओ पी हो गया सेवन। तो आप बोलोगे सर पाइथागोरस थियरम हम यूज़ कर सकते हैं in triangle O P Q. तो आप बोलोगे सर लिखो ओ क्यू, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, पाइथागोरस थियरम का कुछ हेडिंग नहीं लगा रहा, आपको लगाना पड़ेगा। तो आप लिखना O Q square is equal to, आप बोलोगे sir P Q square plus O P square. तो आप बोलोगे सर ओ क्यू की जगह मैं वन प्लस पी क्यू लिख सकता हूँ, तो आप लिख सकते हो। पी क्यू आपको पता है, नहीं पता है, पी क्यू पी क्यू ही रहेगा। ओ पी क्या है, तो आप बोलोगे सेवन का स्क्वायर। अभी आप बोलोगे सर कि हमें यहाँ पता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो आप बोलोगे सर इसकी फॉर्मूला होती है A square plus two A B plus B square. ये आइडेंटिटी है, आपको याद रखनी है। सेम वे यहाँ मैं लिखूंगा ए का स्क्वायर, वन का स्क्वायर सीधा लिखते हैं one, two P Q plus P Q square. तो आप बोलोगे सर यहाँ पे लिखो पी क्यू स्क्वायर, यहाँ पे लिखो फोर्टी नाइन। स्टेप आगे चलता है तो one plus two P Q is equal to A P Q और ये पी क्यू कट हो जाएगा, यहाँ पे लिखा जाएगा forty nine. Two P Q is equal to forty nine minus one, P Q is equal to forty eight divide by two, तो हो जाएगा पी क्यू ट्वेंटी फोर। जैसे मैं पी क्यू ट्वेंटी फोर बोलूँगा तो आप बोलोगे सर ओ क्यू भी आप सुन सकते हो, O Q is equal to one plus P Q कहाँ से आया, तो ये रहा। तो आप बोलोगे वन की जगह तो वन ही लिखा जाएगा, पी क्यू की जगह हो जाएगा twenty four, O Q is equal to twenty five हो जाएगा। आप बोलोगे सर ओ क्यू मिल गया, दूसरा मैं बोलूँगा पी क्यू हमें पता चल गया ट्वेंटी फोर और आप बोलोगे सर ओ पी दिया था सेवन। जैसे ये हो जाता है, इसके बाद हम आगे जा सकते हैं। तो आप बोलोगे इस बार सर एंगल क्यू के हिसाब से आपको देखना है। तो मैंने बोला कि सबसे पहले आप हाइपोटेनियस लिखो। तो आप हाइपोटेनियस बोलोगे सर हाइपोटेनियस जो राइट एंगल के सामने होता है वही होता है। तो आप बोलोगे सर इसमें आप लिख सकते हो ओ क्यू और ओ क्यू हमारा है कितना? Twenty five. सेम वे बाद में आगे चलते हैं। तो आपने बोला कि सर इसके बाद हम लिख सकते हैं बेस। तो यहाँ पे मैंने एक समझाया था कि ये तो हमारा हाइपोटेनियस हो गया, ये एंगल को जो जो जहाँ पे भी छूता है ना ये एंगल, तो एक जगह यहाँ ये हाइपोटेनियस होती है और दूसरा क्या होता है बेस होता है। तो आप बोलोगे सर लिखो P Q is equal to P Q हमारा कितना है ट्वेंटी फोर और सामने जो होता है ना वो परपेंडिकुलर होता है, तो परपेंडिकुलर हमारा है P O is equal to seven. जैसे ये हो जाता है उसके बाद हम वैल्यू पुट कर सकते हैं। आप बोलोगे सर अभी क्या कौन सा ढूंढना है, तो उससे पहले मैं एक छोटा सा लिख लेता हूँ वो वाली फॉर्मूला जिसको आपको याद ही होगी। पंडित बोलो बच्चा आगे क्या आएगा, तो आप बोलोगे पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। तो आप बोलोगे इसके बाद आपको क्या चाहिए, तो मैंने बोला साइन क्यू चाहिए। साइन क्यू की फॉर्मूला क्या होगी, पी अपॉन एच। पी क्या होगा, तो आप बोलोगे परपेंडिकुलर सर बोला जाएगा पी ओ और H hypotenuse O Q. P O आपका होगा सेवन और ओ क्यू होगा आपका ट्वेंटी फाइव। एक हमारा क्वेश्चन खत्म हुआ। उसके बाद आप बोलोगे कॉस, यहाँ पे साइन क्यू लिखना है और यहाँ पे कॉस क्यू लिखना है। कॉस क्यू आप बोलोगे सर होगा बी अपॉन एच, तो हमारा बी कितना होगा, तो होगा पी क्यू और एच होगा हमारा ओ क्यू। तो बी हमारा होगा ट्वेंटी फोर और ओ क्यू हमारा होगा ओ क्यू ट्वेंटी फाइव। और आप देखोगे तो आपका आंसर आ गया होगा। तो I hope कि आपको ये पॉइंट समझ में आया होगा। अभी हम कल से मतलब अभी नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सरसाइज 8.4 चालू करेंगे।